हॉस्पिटल जाना कोई नहीं चाहता, अगर वो डॉक्टर या फिर नर्स ना हो, डॉक्टर्स की तो कर्म भूमी है हॉस्पिटल, इन्हें तो जाना ही पड़ता है, हाँ मगर और लोगों के लिए हॉस्पिटल जाने का मतलब है वो उनकी या फिर उनके किसी पहचान वालों क बिमारी और बिमार होना तो कोई नहीं चाहता, बिमार होने पर ना चाहते हुए भी हमें हॉस्पिटल का मुद देखना ही पड़ता है, पिछली बार जब आप हॉस्पिटल गए थे या फिर टीवी या किसी फिल्म में हॉस्पिटल का सीन देखा हो, तो आपने देखा होग कि हॉस्पिटल का स्टाफ वाइट कोट पहने हुए होता है। आखेर ऐसा क्यूं होता है कि डॉक्टर्स और नर्सिस वाइट कोट पहनते हैं? इसके पीछे क्या खास कारण है? और क्या वाइट कोट पहनना जरूरी भी है या नहीं? अगर जानना चाते है कि डॉक्टर्स वाइट कपड़े क्यों पहनते हैं? तो देखिए ये पूरा वीडियो और लीजे आज के फैक्ट का टॉनिक, फैक्ट टॉनिक के साथ तो चलिए शुरू किया जाए। बीड से अलग एक आइडेंटिटी डिफाइन करना ठीक उसी प्रकार सफेद पोशाक, डॉक्टर्स को मरीजों और बाकी लोगों से अलग करती है ताकि आसानी से पहचाना जा सके कि ये स्टाफ का सदस्य है एक कारण है सुच्छता मेडिकल प्रोफेशन में साफ सफाई का बहुत अधिक महत्व है सफेद कपडों पर स्टेंज आसानी से और जल्दी अडेंटिफाइ हो जाते है इसलिए भी मेडिकल स्टाफ सफेद कोट पहनते है इसके अलावा सफेद रंग को पवित्रता के साथ भी जोड़ा जाता है मेडिकल प्रोफेशन इसलिए भी एहम मान जाता है क्योंकि ये सीधे तौर पर इनसान के जीवन से जुड़ा है इसलिए इस प्रोफेशन से जुड़े व्यक्ति का शारिरिक और मानसिक दोनों तरह से पवित्र होना जरूरी है और सफेद कोट इसी पवित्रता का सिंबल है सफेद रंग प्रभुता का प्रतीक है कहत कि भगवान के बाद यदि किसी का नंबर आता है तो वो है डॉक्टर तो वाइट कोट डॉक्टर्स को अपने प्रोफेशन की एहमियत से रूबरू कराता है और भी कई कारण है जैसे सफेद रंग शांती का प्रतीक है ये पॉजिटिविटी का सोर्स माना जाता है और ये गुलने की आशंका ज्यादा हो वहाँ पॉजिटिविटी, शांती, आशा, पवित्रता और गॉट्स ग्रेस जैसे शब्दों के मायने बहुत अधिक बढ़ जाते है वैसे वाइट कोट पहनना कंपलसरी नहीं है ये डॉक्टर की इच्छा पर निर्भर करता है अब तो आपके लिए लेकर आएंगे रोचक तत्व से भरे अमेजिंग वीडियोज